अब बात होगी अंजेम चौधरी की। ब्रिटिश और पाकिस्तान यहाँ पर दोहरी नागरिकता वाले कट्टरपंथी इस्लामिक उपदेशक अंजेम चौधरी को उम्र कैद की सजा सुना दी गई है। इसे आतंकी संगठन का संचालन करने के लिए दोषी पाया गया है, जिसमें उसे 28 साल की सजा सुनाई गई है। अंजेम चौधरी को प्रतिबंधित आतंकवादी संगठन अल मुहाजिरून एएलएम का संचालन करने और ऑनलाइन माध्यम से इसके प्रचार के लिए दोषी पाया गया है। उसने इस संगठन की स्थापना उन्नीस सौ छियानवे में की थी और तब से वो संगठन के लिए ये काम कर रहा था। संगठन पर बैन न लगे इसके लिए वो इसका नाम बदल बदल कर संचालन कर रहा था। आपको बता दें कि 2006 में आतंकी संगठन को बैन किया गया था। कोर्ट ने कहा था कि आपके जैसे संगठन वैचारिक कारणों की तलाश में हिंसा को सामान्य बता देते हैं। वे उन लोगों के बीच दरार पैदा करते हैं जो कि शांतिपूर्ण तरीके से एक साथ रहते हैं। साथ ही इस पूरे मामले में एएलएम को पहली बार 2006 में अल घुरबा नाम से संचालित करने के लिए ब्रिटेन ने बैन किया था। 2010 में एएलएम को वैकल्पिक नाम से इस रूप में प्रतिबंध में शामिल किया गया था। कोर्ट ने यह पाया कि चौधरी जुलाई 2023 तक एएलएम के लिए काम कर रहा था। वो इस्लामिक यहाँ पर थिंकर्स सोसाइटी नाम से एक ऑफशूट समूह में ऑनलाइन भाषण देने के दौरान उसको चिन्हित किया था उसने और इसमें अंडर कवर टीम ने घुसपैठ करके ये पता लगाया था। इसके बाद इसे गिरफ्तार कर लिया गया था। अब करेंगे बात कि कौन है अंजेम चौधरी। ग्राफिक्स पर एक नजर डालिए कि कौन है अंजेम चौधरी। अंजेम चौधरी ने कई आतंकवादी गतिविधियों में शामिल होने के आरोपों का सामना किया है। वो आतंकवादी संगठनों से जुड़े होने का दावा करता है और इन संगठनों के लिए प्रचार करता है। वो कट्टरपंथी विचारधाराओं को फैलाने और मुस्लिम समुदाय में हिंसा और उग्रवाद को बढ़ावा देने के लिए जाना जाता है। इसके खिलाफ विभिन्न देशों में कानूनी कार्रवाई की गई है। अंजेम चौधरी को कई बार गिरफ्तार कर लिया गया है और उसे विभिन्न अपराधों का दोषी ठहराया गया है। उसकी गतिविधियों और विचारधारा ने उसे मीडिया में एक विवादित और अत्यधिक चर्चित व्यक्ति बना दिया है। इसकी गतिविधियों का प्रभाव समाज पर नकारात्मक होता है और उसकी विचारधारा को व्यापक रूप से आलोचना का भी सामना करना पड़ता है।
इसी के साथ पाकिस्तानी और ब्रिटिश नागरिक अंजेम चौधरी को पहले 2018 में इस्लामिक स्टेट आतंकी संगठन के लिए समर्थन मांगने के लिए दोषी पाया गया था। इस केस में उसे पाँच साल की सजा सुनाई गई थी, लेकिन जल्द ही रिहा कर दिया गया था। कोर्ट ने उसे कुछ शर्तों के साथ जमानत दी थी, लेकिन शर्तें समाप्त होने के बाद वो फिर से आतंकी गतिविधियों में शामिल हो गया। चौधरी की आजीवन कारावास की सजा के अलावा चौधरी का समर्थन करने वाले उनतीस वर्षीय कनाडाई नागरिक खालिद हुसैन को भी पाँच साल की जेल और रिहाई के बाद एक साल की निगरानी की सजा सुनाई गई है। साथ ही ब्रिटिश अदालत ने यह कहा है कि अंजेम चौधरी एक आतंकी संगठन चलाता है, जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ हिंसक तरीकों से शरिया कानून को पूरी दुनिया में फैलाना है। अल मुहाजिरून को एक दशक पहले ही ब्रिटेन में बैन कर दिया गया था। इसके बावजूद वो अलग-अलग नामों से इस संगठन को चला रहा था। अंजेम जब तक पचासी साल का नहीं हो जाता तब तक उसे जेल में ही रहना होगा। इसका मतलब ये है कि सत्तावन साल के अंजेम को 28 सालों तक जेल की सजा काटनी होगी। अंजेम चौधरी शुरुआती दिनों में ही अल मुहाजिरून के प्रमुख सदस्यों में से एक रहा है और साथ ही संगठन पर दर्जनों आतंकी घटनाओं को अंजाम देने का आरोप भी है उस पर। इससे जुड़े आतंकियों ने ब्रिटेन के अलावा काफी देशों में भी आतंकी घटनाओं को अंजाम दिया है। अंजेम चौधरी साल 2014 में अल मुहाजिरून का चीफ बना था। दरअसल इस संगठन के चीफ रहे अमर बकरी मोहम्मद को लेबनान में जेल भेज दिया गया था, जिसके बाद उसने संगठन की कमान संभाल ली थी। अंजेम को आतंकवाद के लिए 2016 में सीरिया में इस्लामिक स्टेट के लड़ाकों की मदद करने के लिए साढ़े पाँच साल की सजा सुनाई गई थी, लेकिन आधी सजा काटने के बाद उसे 2018 में फिर से रिहा कर दिया गया था। जेल से बाहर निकलने के बाद अंजेम ने व्हाट्सएप और टेलीग्राम पर फॉलोअर्स को कई तरीकों से यहाँ पर जो है तरकीब देना शुरू किया और अब करेंगे बात 9/11 हमले की। अंजेम ने पहली बार 9/11 के हमले के बाद सुर्खियां बटोरी थी, तब उसे इतिहास का सबसे बड़ा दिन कहा गया था और आतंकियों की तारीफ उसने इसमें की थी, जिसने ये भी कहा था कि वो ब्रिटिश राजमहल बकिंघम पैलेस को मस्जिद में बदल देगा। साथ ही उसने अंजेम चौधरी की कहानी, जो अब उम्र कैद की सजा काटेगा।